अपने विदान सवाथ छेत्र अपने उस छेत्र में पहुंची है जहां के गौड़ फादर है अनंद सिंग जियां मुकामा की बात कर रहे हैं आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि किस तरीके से आज विजय दस्मी के दिन जब नीलन देवी पहुंचती है मुकामा तो कितना भव्य स्वागत उनका किया जाता है चुनाओ के तारीखों की ऐलान हो चुकी है तीन नवंबर को मतदान होना है और छे नवंबर को मतगरना होना है ग्यारा तारीख को नॉमिनेशन है ग्यारा ओक्टोबर की वो तारीख होगी जिस दिन नीलन देवी अपना नामानकन करेगी और चुनाओ के तारीखों के ऐलान के बाद जो किन दिर्वाचन आयोग के द्वारा किया गया पहली बार मुकामा पहुंची है नीलम देवी, आज सुबहीं वो पहुंची है जिसके बाद से लगतार जो उनके समर्थक है जो अनन सिंग को चाहने वाले हैं, वो नीलम देवी के नारे लगा रहे हैं इसके साथ ही साथ नील्ण देवी जिन्दा बाद के साथ तेजवी आदब जिन्दाबाद और राश्ट्रिय जंता डल्यानी आर जेडी जिन्दबाथ के भी नारे लग रहे हैं आप इंन विज्वाल्स को इन तस्बीरों को Дेखिए इन वीडियोस को देखिए जिसमें कई तरह किये आपको जो संदेश है मुकामा की जंता दो देना चाह रही है वो मिल जाएंगे क्थेक्षोटर्द लायएंगे क्थेक्षोटर्देश Drew यावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा कर दोंनम दों आ'. कर दोंनम आ. कर दोंन सें precisamente . कर दोंनम हमları आ. जड़ा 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 जड़ तो मुकामा की रण जो है वो त्यार हो चुकी है मुकामा में उप्चुनाओ होने जा रहा है और उप्चुनाओ का बिगुल जो है वो निर्वाचन आयोग के द्वारा फूंक दिया गया है और उसके बाद से ही यह आपका सकते हैं कि पिछले कुछ दिनों से कुछ महीनों से नीलम देवी जब से अनन्द सिंग सजयाफता हुए MPM लेक कोट के द्वारा कि जो विशेस अतालत है उसके द्वारा जो सजा सुनाई गई दो मामलों में अनन्द सिंग को 10-10 सालों की सजा हुई है और उसके बाद से ही अनन्द सिंग जब से जेल गये हैं नीलम देवी मुका मुकामा के छेत्र में हैं मुकामा की जनता के बीच है और बार बार ये बात बताना चाहा रही है मुकामा की जनता को कि वह अनन्द सिंग जो मुकामा की जनता के लिए हमेशा एक पैड़ पर खरे रहे हैं वह अनन्द सिंग आज मुसीबत में हैं उन्हें फसाद दिया गया है फसाया किसने है ये बात भी जानती है मुकामा की जनता लेकिन फिल्हाल 2020 की राजनिती नहीं चल रही है जब जेडियू बर्सेस आरजडी था तेजस्वी आदव की पॉलिटिक जो है वो अब यूटन ले चुकी है लेकिन इसके बावजूद मुकामा की जनता को ये भरोसा है कि नीलम देवि का टिकट जो है उतिजस्फी आदव फईनल करें गे और नीलम देवि इस बार जीत कर मुकामा से बिहार विधानसभा में बतौर विधायक छेतर का मुद्दा उठाएंगी सड्कों का मुद्दा उठाएंगी टाल का जो छेतर है जो आज तक गंगा से साथ में नामुदीपतारेन है बहुत बहुत शुक्रिया